सब्सक्राइब करें मेरा channel Super Technolgy. Latest videos के लिए बेल आइकॉन दबाएँ। Welcome to my channel Super Technology. मेरा नाम मनदीप दुल्ट। दोस्तों power point के रिलेटेड मैं ऑलरेडी वीडियोस अपलोड कर चुका हूँ। मोबाइल के थ्रू पीपीटी कैसे क्रिएट करनी है, लैपटॉप के थ्रू पीपीटी कैसे क्रिएट करनी है। दोस्तों, बहुत दिनों से व्यूअर्स के कमेंट आ रहे थे कि जैसे ही मोबाइल में प्रेजेंटेशन को प्ले करते हैं तो स्लाइड्स automatically प्ले नहीं होती, मैनुअल हैंड से स्वाइप करना पड़ता है स्लाइड्स को। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप मोबाइल में स्लाइड शो को ऑटो प्ले करना चाहते हो तो कैसे करना है, ये सभी देखने के लिए बने रहे मेरी वीडियो के एंड तक। दोस्तों, मेरे पास यहाँ पे पीपीटी फाइल्स अवेलेबल हैं, जिसको अभी मैं फाइल मैनेजर के थ्रू ओपन कर रहा हूँ। दोस्तों, जैसे ही हम इन पीपीटी फाइल्स को ओपन करते हैं, जैसे यहाँ पे मैं इस फाइल को ओपन कर रहा हूँ, तो आपके पास ऑप्शन आती है पीपीटी फाइल को ओपन करने की power point के थ्रू। नॉर्मली हम power point को यूज़ करते हैं, जैसे अभी यहाँ पे मैं power point को यूज़ कर रहा हूँ। power point को ओपन करने के बाद यहाँ पे स्लाइड शो रन करने की ऑप्शन आती है। जैसे हम यहाँ स्लाइड शो रन करते हैं तो प्रेजेंटेशन स्टार्ट हो जाती है। दोस्तों, power point में स्लाइड्स automatically प्ले नहीं होती, स्लाइड को प्ले करने के लिए हमें स्वाइप करना पड़ता है। जैसे हम स्लाइड को स्वाइप करते हैं तो स्लाइड्स मूव होती हैं। अभी मैं आपको इसका सोल्यूशन बताने वाला हूं कि आपने पीपीटी को ऑटो प्ले कैसे करना है। दोस्तों, अभी आपने यहां से इसे क्लोज कर देना है। आपने यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च करना है W P S, W P S software P T E limited को आपने इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन करना है, एग्री पे क्लिक करना है, यहाँ से आपने स्किप कर देना है, अलाउ पे क्लिक करना है। दोस्तों, अभी हम फिर से फाइल मैनेजर में विजिट करते हैं जहाँ पे हमारी फाइल्स अवेलेबल थी। अभी मैं इस फाइल को डब्ल्यू पी एस के थ्रू ओपन करूंगा, जैसे यहाँ पे शो हो रहा है डब्ल्यू पी एस ऑफिस। तो अभी मैं इस डब्ल्यू पी एस ऑफिस के थ्रू फाइल को ओपन कर रहा हूं जो अभी हमने इंस्टॉल किया है। दोस्तों, यहाँ पे फाइल ओपन हो गई है। अगर आप एडिट करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके एडिट कर सकते हो। और बॉटम पे यहाँ पे ऑप्शन शो हो रही है प्ले की। अगर आप यहाँ पे डायरेक्ट क्लिक करोगे तो डायरेक्ट भी फाइल यहाँ पे प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन यहाँ से फाइल ऑटो प्ले नहीं होगी। तो ऑटो प्ले करने के लिए आपने बैक पे क्लिक करना है, आपने यहाँ टूल्स पे क्लिक करना है। टूल्स पे क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पे ऑप्शन आएगी प्ले की, तो आपने यहाँ प्ले पे क्लिक करना है। प्ले पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन शो होगी current page, first page, auto play, PPT recorder.
तो आपने यहाँ Autoplay पे क्लिक करना है। दोस्तों जैसे ही आप Autoplay पे क्लिक करोगे तो फाइल्स automatically प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी। अभी यहाँ पे फाइल्स automatically प्ले हो रही हैं, ना ही तो अपने मैं हैंड से टच कर रहा हूँ, ना ही इसे माउस से टच कर रहा हूँ, फाइल्स automatically प्ले हो रही हैं। और अगर आप पेज का टाइम इंक्रीज या डिक्रीज करना चाहते हो तो आपने सेंटर पे क्लिक करना है। जैसे आप सेंटर पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे शो होगा स्विचिंग टाइम, आपने यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऑप्शन शो हो रही है three second, five second, ten second, fifteen second, twenty second. पहले टाइम था थ्री सेकंड, थ्री सेकंड्स के बाद फाइल automatically चेंज हो जाती थी, तो अभी यहाँ पे मैं कर रहा हूँ फाइव सेकंड। और साथ में यहाँ पे ऑप्शन आ रही है रिप्ले की। अगर आप कंटिन्यू रिप्ले करना चाहते हो तो आपने इस ऑप्शन को इनेबल रखना, जैसे अभी इनेबल है। अगर आप चाहते हो कि slideshow रन होने के बाद स्टॉप हो जाए तो आपने यहाँ से इसे डिसेबल कर देना है। अभी मैं इसे इनेबल कर रहा हूँ। और अगर आप पॉइंटर यूज करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करके पॉइंटर यूज कर सकते हो। अभी मैं स्टार्टिंग से प्ले करूंगा। दोस्तों जैसे अभी यहाँ पे मैंने फिर से slideshow को स्टार्ट कर दिया है, अभी फिर से slideshow automatically स्टार्ट हो गया है। जो टाइमिंग पहले थ्री सेकंड थी, अभी वो टाइमिंग कन्वर्ट हो गया फाइव सेकंड में। आप यहाँ पे ट्वेंटी, आप यहाँ पे टेन और ट्वेंटी सेकंड भी चूज कर सकते हो। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपकी स्लाइड में कोई वीडियो फाइल अवेलेबल है या कोई ऑडियो फाइल अवेलेबल है तो आपने Autoplay में कैसे प्ले करना है उस वीडियो फाइल को या ऑडियो फाइल को, तो आपने उस फाइल पे क्लिक कर देना है। जैसे आप उस फाइल पे क्लिक करोगे तो फाइल प्ले होना स्टार्ट हो जाएगी।
वीडियो को डिटेल्स डाल देनी है यहाँ पे। उसके बाद स्टॉप के लिए।
दोस्तों जैसे ही वीडियो स्टॉप हो जाएगी उसके बाद आपने सेंटर पे क्लिक करना है और बैक पे क्लिक कर देना है। उसके बाद फिर से slideshow automatically रन होना स्टार्ट हो जाएगा। अगर आप पॉइंटर से कुछ शो करना चाहते हो तो आप पॉइंटर से शो भी कर सकते हो। अगर आप ड्यूरिंग slideshow किसी स्लाइड को बैक क्लिक करना चाहते हो या फॉरवर्ड क्लिक करना चाहते हो तो आप अपने अकॉर्डिंगली बैक या फॉरवर्ड पे क्लिक कर सकते हो। और दोस्तों जैसे ही आप सेंटर पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे साथ में टाइम शो होता रहेगा कि कितने टाइम से slideshow रन हो रहा है। अगर आप इसे एग्जिट करना चाहते हो तो आपने यहाँ बैक पे क्लिक करना है। जैसे आप बैक पे क्लिक करोगे तो आप slideshow से एग्जिट हो जाओगे। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊंगा कि डब्ल्यूपीएस के थ्रू power point कैसे क्रिएट करनी है, कैसे स्लाइड्स को एम पी फोर में कन्वर्ट करना है। अगर आपकी पीपीटी या किसी अदर एजुकेशन ऐप के कोई क्वेरी है या कोई सजेशन है तो मेरे वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। Thank you for watching, please subscribe my channel for more technical updates.